कोई भी एग्ज़ाम हो ना, अगर आपको उसका पैटर्न समझना है, उसके लेवल को जांचना है, ये जांचना है कि एग्जामिनर कहाँ तक पहुँच सकता है, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बेस्ट है। तो मैं इसी मकसद के साथ आपको एचएसएससी के मैथ के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो सभी डिस्कस कर रहा हूँ। इससे पहले वीडियो आ चुकी है, तो इस वीडियो में भी मैं एचएसएससी के मैथ के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पीवाईक्यू है वो डिस्कस करूँगा। तो सबसे पहला पहला क्वेश्चन आपके सामने है, खुद सोल्व करने की कोशिश करना। वीडियो की स्पीड स्लो लग रही है तो आप टू एक्स पे देख सकते हो। तो देखो, कोई भी सम ऑफ मनी है, मैं आपको बाईलिंगुअल डिस्कस करूंगा, फिर भी कोई इशू है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। सम ऑफ मनी है, it's simple interest double in seven year, it will become four times. तो ये क्या कह रहा है कि भाई सिंपल इंटरेस्ट पे कोई मनी है वो डबल हो जाती है सात साल में। डबल होने का क्या मतलब है भाई, सौ रुपए की अमाउंट है वो दो सौ हो गई, कितने साल में, सात साल में। ठीक है, यानी इसका मतलब क्या हुआ कि भाई जो सौ रुपए का ब्याज लगा वो कितने समय में लगा, सात साल में। और बताना क्या है हमें कि भाई सौ रुपए फोर टाइम होना है, यानी ये चार सौ रुपए बनेंगे। चार सौ रुपए बढ़ने का मतलब क्या है कि भाई तीन सौ रुपये ब्याज लगेगा। देखो सौ रुपये ब्याज लगा सात साल में, तीन सौ रुपये कितने दिन में लगेगा, इक्कीस साल में। तो क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट है ना, हर साल फिक्स लगता है, तो इस साल सौ रुपये लगा तो अगली साल भी सौ रुपये, अगली साल भी सौ रुपये, तो इस तरह से चलेगा। तो इसमें क्या हमने देखा कि एक तो सिंपल इंटरेस्ट कांस्टेंट लगेगा हर साल, दूसरी बात सौ को मान के हम क्वेश्चन को देखो कितना आसान बना दिया कि भाई सौ रुपये का ब्याज लगने में सात साल लग गए, तो तीन सौ का ब्याज लगने में कितने साल लगेंगे, इक्कीस साल। So simple. <clears throat> तो अगला क्वेश्चन देखो भाई, a man and a boy together can do a certain amount of digging in forty days, यानी चालीस दिन में कोई भी खुदाई का काम करते हैं। Their speed, जो स्पीड है उनकी खुदाई करने की वो आठ रेसो पाँच में है। तो how many days will the boy takes to complete the work, यानी अगर बॉय को अकेले को बोल दिया जाए कि भाई खोदो तो कितने टाइम में खोदेगा। तो यानी देखो जो इनकी कैपेसिटी है काम करने की वो दे रखी है आठ रेसो पाँच, यानी इसकी कैपेसिटी सी वन बोल सकते हो, इसको सी टू बोल सकते हो। दोनों मिलके, यानी ये जब तेरह कैपेसिटी बन जाती है दोनों मिलके, ये चालीस दिन में खुदाई करते हैं, यानी कैपेसिटी तेरह है, चालीस दिन में करते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, तेरह चौकी बावन, यानी पाँच सौ बीस यूनिट काम था हमारा, पाँच सौ बीस यूनिट था, तेरह कैपेसिटी या फिर तेरह आदमी मान सकते हो आप, चालीस दिन लग के पाँच सौ बीस यूनिट काम बना दिया इन्होंने, ठीक है। पूछा क्या है, बॉयज, बॉयज की कैपेसिटी कितनी है, पाँच। कि ये कह रहा है कि भाई काम 520 यूनिट है, तेरह यूनिट तो करती है चालीस दिन में, तो पाँच यूनिट कितने उसमें करेगी, यानी काम है हमारा 520, पाँच बंदे मिलके कितने उसमें करेंगे, 104 में। देखो भाई, हाँ डी ऑप्शन बिल्कुल सही था, 104 डेज लगेंगे बॉयज को काम करने में। उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। फिर भी कोई डाउट आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। देखो भाई मिक्सर एलिगेशन और मिक्सर का क्वेश्चन है। एक टी है एक सौ छब्बीस रुपये के जी के हिसाब से है, दूसरी एक सौ पैंतीस रुपये के जी के हिसाब से, दोनों को मिक्स किया जाता है विद ए थर्ड वैरायटी। किस रेशो में, एक रेशो एक रेशो दो में। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर पहली वैरायटी एक किलो की है, दूसरी वैरायटी भी एक किलो होगी, तीसरी वैरायटी दो किलो होगी। इसका मतलब ये हुआ जो मिक्सर है उसकी वैल्यू बन जाती है एक सौ तिरपन रुपये पर केजी। तो ये बताओ कि भाई जो थर्ड वैरायटी है उसका प्राइस कितना है, तो बताओ। देखो तुम इसने ये रेशो दे रखा, मैं इसको एक्चुअल मान के चलता हूँ कि भाई हाँ इसी अमाउंट में मिक्स किया है। एक सौ छब्बीस रुपये के जी वाली एक किलो थी, ठीक है, कितनी आई ये एक सौ छब्बीस। एक सौ पैंतीस वाली कितनी थी, ये भी एक किलो थी, इसकी वैल्यू कितनी आई एक सौ पैंतीस। आगे है इसकी अमाउंट में हमने कैलकुलेट करनी है, ये थी दो किलो, ये कितनी आई दो एक्स, यानी लास्ट में जो वैल्यू आई वो एक सौ तिरपन आई। इसका मतलब क्या वो एवरेज निकल के आया। तो इनको जोड़ो एवरेज के लिए, एक सौ छब्बीस प्लस एक सौ पैंतीस प्लस दो एक्स डिवाइड में तीन, तीन नहीं जितना किलो था ये, दो और दो चार, कितना आया ये एक सौ तिरपन के इक्वल आएगा, ठीक है। तो देखो इसमें पाँच और छः ग्यारह, एक छब्बीस, दो सौ इकसठ प्लस दो एक्स इज इक्वल टू एक सौ तिरपन को चार से करो, चार तीन बारह, एक इकसठ, छः सौ बारह, यानी दो एक्स इज इक्वल टू क्या आया, छः सौ बारह में से दो सौ इकसठ गए, दो सौ इकसठ माइनस करो, दो में से एक गया एक, ग्यारह में से छः गए पाँच, तीन सौ इक्यावन, यानी दो एक्स इज इक्वल टू क्या आया, तीन सौ इक्यावन। एक्स की वैल्यू क्या आई, तीन सौ इक्यावन को दो से करो एक सौ पचहत्तर पॉइंट पाँच। तो देखो भाई एक सौ पचहत्तर पॉइंट पाँच हमारा राइट आंसर था। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। एक ये जो रेशो दे रखा था हमने इसको एक्चुअल मान लिया, आप कुछ भी मान सकते हो, इसको एक दस दस बीस में भी मान सकते हो, आंसर आपका यही आएगा, ठीक है। तो आगे चलते हैं। देखो ये बिजनेस वाला क्वेश्चन है, इसमें मैंने आपको एक सिंपल सा कंसेप्ट बता रखा है कि जिस भी रेशो में आप पैसे लगाएंगे आपको प्रॉफिट में उतना ही हिस्सा मिलेगा। तो इसने क्या बोला कि भाई कोई ए है वो बिजनेस शुरू करता है अड़तीस हज़ार रुपये से, पाँच में पाँच महीने बाद बी ज्वाइन करता है उसको, तो साल के अंत में बाईस हज़ार रुपये प्रॉफिट होता है। तो ये बताओ कि उनके प्रॉफिट में डिफरेंस कितना था। तो देखो ए के लिए देखो आप क्या किया इन्हें, अड़तीस हज़ार रुपये लगाए बारह महीने के लिए, ठीक है। बी ने क्या किया, बी पाँच महीने बाद बाईस हज़ार की इकहत्तर के साथ करो, सात जीरो सात जीरो सात जीरो सात दूनी चौदह एक पंद्रह, जीरो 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 दो छः पाँच, ये हमारी मल्टीप्लिकेशन आ गई। और डिवाइड किससे करना है, आठ सौ इकतालीस से। तो आठ सौ इकतालीस से डिवाइड करोगे तो आपको अठारह सौ सत्तावन की वैल्यू मिलेगी, ठीक है। तो सिर्फ कंसेप्ट समझ गए होगे आप कि भाई जिस रेशो में इन्होंने पैसे लगाए उसी रेशो में इनको प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। तो बाईस हज़ार का प्रॉफिट था, इस रेशो में आप तोड़ दो, एस्टिमेट वैल्यू इसने पूछा भी अप्रोक्सीमेट है, यानी नियर बाय पॉइंटों में आएगी तो उसको आप नियर बाय कर देना, वैसे आंसर भी दूर दूर है, ठीक है। अप्रोक्सीमेट तो लगा सकते हो आप, आ, यानी ये दो से करेंगे दो, दो चौके आठ, दो अट्ठे सोलह, यानी एग्जैक्ट दो हज़ार तो नहीं आएगी, ठीक है। तो नियर बाय तो देखो ये दोनों है, तो इन्हीं में से आना था, थोड़ा अप्रोक्सीमेट कर सकते हो आप इसको, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होगे इसको। आगे देखो भाई, कोई वस्तु अब बीस परसेंट लाभ पर बेची जाती है, निम्न में से कौन सा इसके क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य में अनुपात होगा। देखो बीस परसेंट, सबसे पहले तो परसेंटेज को फ्रैक्शन में लेके चलते हैं भाई। बीस परसेंट का क्या मतलब है, फ्रैक्शन में एक बटा पाँच, एक बटा पाँच का क्या मतलब है भाई, पाँच रुपए की चीज छः में बेच दी, यानी पाँच रुपए कॉस्ट प्राइस है, सेलिंग प्राइस कितना है छः रुपये, यानी पाँच रेसो छः इसका आंसर आएगा। कुछ भी नहीं करना था, बस आपको परसेंटेज और फ्रैक्शन को आपस में कन्वर्ट करना आना चाहिए। अगर नहीं आता तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। <clears throat> कोई भी प्लॉट है अठारह हजार सात सौ रुपये में बेचने पर इसके मालिक को पंद्रह परसेंट की हानि होती है। पंद्रह परसेंट लाभ के लिए वह इसको कितने में बेचे? तो क्या कहता है ये कि भाई प्लाट है अठारह हजार सात सौ में बेचा तो पंद्रह परसेंट का लॉस है, लेकिन उसको कमाना प्रॉफिट है, तो बताओ भाई किस कीमत पे बेचे? तो देखो पंद्रह परसेंट लॉस का मतलब क्या है, उसने पिचासी परसेंट पे बेच दिया। अगर मैं कॉस्ट प्राइस को सौ परसेंट मान के चलूं तो उसने पिचासी परसेंट पे बेचा तो उसको हानि हुई, पंद्रह परसेंट की हानि हुई। पिचासी परसेंट की वैल्यू इसने दे रखी है अठारह हजार सात सौ, और वैल्यू किसकी निकालनी है, पंद्रह परसेंट लाभ। पंद्रह परसेंट लाभ का मतलब क्या है, वो एक सौ पंद्रह परसेंट पे बेचे उसको, यानी सौ, सौ कीमत है तो उसको एक सौ पंद्रह पे बेचे, यानी हमें क्या निकालना था, एक सौ पंद्रह परसेंट की वैल्यू निकालनी थी। देखो ये कितना है, पिचासी, <clears throat> इसको ऐसे निकालो, एक सौ सतासी डबल जीरो पिचासी से भाग करो और एक सौ पंद्रह की वैल्यू निकालनी है। तो निकालो भाई, पाँच पे सत्रह, पाँच पे तेईस, अब निकालो इसको सत्रह एकम सत्रह, एक ग्यारह सौ, ग्यारह सौ को तेईस से करो, डबल जीरो तो एज it is, ग्यारह तीन तैतीस, तीन और पच्चीस, यानी पच्चीस हज़ार तीन सौ। पच्चीस हज़ार तीन सौ हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही था, कोई शंका नहीं होनी चाहिए आपको इसमें। पंद्रह परसेंट लॉस का मतलब क्या भाई, उसने पिचासी परसेंट पे बेचा है, उसकी वैल्यू दे रखी है, एक सौ पंद्रह परसेंट की निकालनी थी आपको, कोई लंबी चौड़ी कैलकुलेशन नहीं थी, कुछ नहीं था। ऐसे क्वेश्चन आप आते हैं आपके एग्जाम में। हाँ देखो भाई, इसको कंफ्यूज नहीं होना है। तेरह सौ इकतीस का वन बाय थ्री कितना हुआ, क्यूब रूट ग्यारह, मल्टीप्लाई में दो सौ सोलह किसका क्यूब है, सिक्स का, आगे प्लस सात सौ उनतीस कितने का है, नौ का, चौंसठ कितने का है, चार का। ये कितना हुआ, ग्यारह छिक छियासठ प्लस नौ और चार तेरह, छियासठ और तेरह सेवेंटी नाइन। कुछ पॉइंटों में नहीं आना था और देख के ऐसे लग रहा है कि पॉइंटों में, लेकिन तुक्का भी लगाओ ना तो ध्यान से, ठीक है।
देखो भाई तीन पॉजिटिव नंबर है, one third of the average of all the three number is eight less than the greatest number, the average of the smallest and second smallest number is eight, what is the greatest number. भाई तीन नंबर है कि तीनों का जो एवरेज है ना उसका वन थर्ड आठ कम है उनके, मतलब जो ग्रेटेस्ट नंबर है उनमें उससे। जो दो छोटे नंबर है उनका एवरेज दे दिया इसने आठ, एवरेज आठ है दो छोटे नंबर, तो उनका सम कितना हुआ सोलह। तो देखो दो नंबर का सम कितना हुआ सोलह, तीसरा नंबर मान लिया मैंने जो ग्रेटेस्ट है उसको एक्स मान लो, यानी हमारे पास सम आ गया तीनों नंबर का, ये क्या आ गया एवरेज, ठीक है। One third of the average यानी जो इनका एवरेज है इसका वन थर्ड करो, ये क्या है आठ कम है ग्रेटेस्ट नंबर से, यानी ग्रेटेस्ट नंबर एक्स है, इससे ये आठ कम है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था, बस यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना था कि भाई दो नंबर है उनका सम दे दिया आठ है, तो सॉरी एवरेज दे दिया आठ है, तो सम कितना हुआ सोलह। तीसरा नंबर हमने मान लिया एक्स है, तो देखो इसको सोल्व करना आपको, कैसे सोल्व करेंगे, एक्स माइनस ये क्या है सोलह प्लस एक्स, ये क्या है डिवाइड में नाइन हो जाएगा, इज इक्वल टू एट। तो ऐसे करो नौ एक्स माइनस सोलह minus x is equal to seventy two, कितना है ये आठ x is equal to eighty eight, x की वैल्यू क्या आई ग्यारह। तो देखो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट था, कुछ भी नहीं करना था, जैसा इसने लैंग्वेज में लिखा है वैसे ही आपको लिखना था, ठीक है। आगे चलते हैं। मिस्टर एक्स है, उसके पास कुछ मनी है, वो डिस्ट्रीब्यूट करता है this money among five labours, भाई इस रेशो में लेबर्स में बांट देता है। तो ये बताओ कि भाई उसके पास कितनी मिनिमम होनी चाहिए कि सबको एग्जैक्ट नंबर ऑफ रुपीज मिले, यानी फ्रैक्शन में नहीं आना चाहिए, पॉइंटों में नहीं आना चाहिए। तो देखो जाहिर सी बात है अगर इस रेशो में बांट रहा ना तो ऐसा नंबर होना चाहिए जो इन सबसे भाग हो जाए, यानी इनका एलसीएम होना चाहिए दो तीन चार पाँच सात, दो तीन चार पाँच सात, इनका एलसीएम क्या होगा, दो तीन चार का निकाल लो कितना आया बारह, पाँच और सात का निकाल लो कितना आया पैंतीस, अब इन दोनों का निकाल लो पैंतीस का और बारह का, बारह पंजे साठ, छः बयालीस, चार सौ बीस। चार सौ बीस हमारा आंसर था, कुछ भी नहीं करना था, सिर्फ एलसीएम निकालना आना चाहिए आपको, कैसे निकालना है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है भाई, income of A is ten percent more than that of B. भाई ए की बी से दस परसेंट ज़्यादा है, and the income of B is बीस percent less than that of C. भाई सी से बी की कम है। तो ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है, वापिस से चलते हैं, हम सी से चलते हैं भाई। सी क्या कहता है, सी की मान लो सौ है, income of B is बीस percent less than that of C, B की इससे बीस परसेंट कम है यानी ये अस्सी है। इनकम ए दस परसेंट ज़्यादा बी से, इससे दस परसेंट ज़्यादा, इसका दस परसेंट आठ यानी इसकी एट्टी एट है। तो ये इनकम थी भाई इसकी। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको क्या करना है, पीछे से चलना है, ठीक है। तो इसका रेशो निकाल दो, चार पे काट दो, ये आया पच्चीस, ये आया बीस, ये आया बाईस, यानी बाईस रेशो बीस रेशो पच्चीस। बी ऑप्शन बिल्कुल सही था हमारा, ठीक है। कुछ नहीं सोचना था, अगर आप ए से स्टार्ट करोगे तो कैलकुलेशन में उलझ जाओगे, ठीक है। भाई ये ट्रैफिक लाइट है या फिर घंटी वाले क्वेश्चन आते हैं ऐसे, भाई ये घंटी है इस इस पे बजती है, तो ऐसे में क्या करना, देखो किस अप्रोच के साथ करोगे आप। पैंतालीस सेकंड, पचहत्तर सेकंड और नब्बे सेकंड के बाद ये बजती, आ, मतलब लाइट है तो जलती है। तो ये लास्ट टाइम है ना, सात बजकर बीस मिनट पंद्रह सेकंड पे ये जली थी। तो ये बताओ कि आगे कब चेंज होगी साइमल्टेनियसली, ठीक है। तो सबसे पहले भाई ये पैंतालीस सेकंड, पचहत्तर सेकंड और नब्बे सेकंड है ना, पैंतालीस, पचहत्तर और नब्बे, ठीक है। तो इनका एलसीएम निकालो, एलसीएम कितना आएगा पैंतालीस का और पचहत्तर का, यानी आप ऐसे करो, ये पंद्रह गुणा तीन है, ये पंद्रह गुणा पाँच है, ये पंद्रह गुणा छः है, यानी पंद्रह तो हमारा है ही, तीन पाँच और छः का निकाल लो, तीन पाँच और छः का कितना आया तीस, यानी ये चार सौ पचास आ गया हमारा। तो इन सब का एलसीएम कितना आया चार सौ पचास। तो चार सौ पचास सेकंड के बाद ये को मतलब साथ में जलेगी लाइटें, तो चार सौ पचास सेकंड जोड़ो इसमें। चार सौ पचास सेकंड का मतलब क्या हुआ, साठ से भाग करो, मिनट बना लो इसको, चार सौ बीस की हो गई सात मिनट, यानी सात मिनट तीस सेकंड। सात मिनट तीस सेकंड के बाद ये दोबारा से जलेगी इकट्ठी। तो सात मिनट यानी बीस का सताईस हो गया, तीस सेकंड है, पंद्रह ये, यानी पैंतालीस, यानी सात बजकर सताईस मिनट पैंतालीस सेकंड पे ये तीनों लाइट दोबारा से इकट्ठी जलेगी। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा ये क्वेश्चन। <clears throat> देखो इससे आसान क्वेश्चन नहीं हो सकता आपके पास। Sum of two number is forty five, यानी पैंतालीस इनका जोड़ दे रखा है। Difference is one ninth of the sum. भाई देखो सम तो दे दिया आपको पैंतालीस, difference of one ninth, difference is one ninth of the sum, यानी जो डिफरेंस है वन नाइन्थ का मतलब क्या हुआ, फाइव। तो देखो ये दो चीज़ आपके पास, दोनों को जोड़ दो एक बार, यानी दो x is equal to fifty, x is equal to twenty five, यानी एक चीज़ तो आपके पास आ गई ट्वेंटी फाइव, दूसरी क्या आई, एक बार माइनस करके दो से भाग कर दो चालीस, यानी दूसरा नंबर क्या आया बीस, पच्चीस और बीस। तो इसने क्या बोला है, इनका एलसीएम निकालो, पच्चीस और बीस का एलसीएम कितना आएगा, हंड्रेड आएगा। ठीक है, तो सो सिंपल, बस इसने ना इसको थोड़ा सा और लेंथ ही बना दिया भाई एलसीएम निकालना, वरना आपसे नंबर भी पूछ सकता था एग्जैक्ट क्या होंगे। ठीक है, देखो ये क्वेश्चन है, देखने में काफी अटपटा है ये, लेकिन इतना सिंपल है ना, अगर आपको थोड़ी सी बेसिक अंडरस्टैंडिंग है। जीरो पॉइंट तीन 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 ये किसकी वैल्यू है, मैं इसको एक बटा तीन लिखूंगा। Zero point two five, zero point two five को क्या लिख सकता हूं मैं, one by four. Zero point four nine nine इसको मैं लगभग ये जीरो पॉइंट फाइव के करीब है, यानी इसको मैं वन बाई टू लिखूंगा। ये क्या है, जीरो पॉइंट वन टू फाइव, ये किसकी वैल्यू है, वन बाई एट की वैल्यू है ये, और आगे क्या है ट्वेंटी फोर। तो देखो इसको कैलकुलेट करना था आपको, आठ या चौबीस से चौबीस कैंसिल, यानी एक बटा आठ बचा हमारे पास। तो देखो ऑप्शन में ऑप्शन ए बिल्कुल सही था, एक बटा आठ। आपको कोई मतलब मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। ये देखो किसने कर रखा है इतना लंबा चौड़ा, तो कोई जरूरत नहीं थी इसकी। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होगे इसको। भाई अजय का जन्मदिन है, चॉकलेट डिस्ट्रीब्यूट करता है इक्वली सौ बच्चों में, लेकिन वो सत्तर बच्चों में करता है इसको ताकि हर बच्चे को तीन चॉकलेट ज़्यादा मिले। तो बताओ total chocolate were available for distribution. कहने का क्या मतलब है, मान के चलो कुछ भी चॉकलेट लेके आया, एक्स चॉकलेट लेके आया, या फिर आप ये मान सकते हो कि हर बच्चे को एक्स मिलती है। पहले उसका इरादा क्या था, भाई मैं सौ बच्चों को दूँगा, हर बच्चे को एक्स दूँगा, यानी उसके पास इतनी चॉकलेट है, हर बच्चे को एक्स दी, टोटल बच्चे सौ थे, ठीक है। लेकिन जो चॉकलेट है वो तो कांस्टेंट रहनी है। बाद में इसने क्या किया कि ये सत्तर बच्चों में बांटी, लेकिन अब क्या हुआ, हर बच्चे को तीन ज्यादा मिली, पहले एक्स मिली थी, अब एक्स प्लस तीन मिली है, लेकिन नंबर ऑफ चॉकलेट बाद में और पहले दोनों इक्वल है, बस इनको इक्वल करना था। यहाँ सौ एक्स है, सत्तर एक्स है, यानी यहाँ तीस एक्स बचा, इस साइड क्या बचा, सत्तर तिया दो सौ दस, जीरो से जीरो गया, एक्स की वैल्यू आई सात, यानी हर बच्चे को सात चॉकलेट मिली और पहले सौ बच्चों को बांटनी थी तो कितनी चॉकलेट हुई, सात सौ। तो देखो ऑप्शन ए बिल्कुल सही था हमारा, कुछ नहीं करना था, बस नंबर ऑफ चॉकलेट है ना वो कांस्टेंट थी, उनको कांस्टेंट ही रखा हमने, ठीक है। देखो an express train travel at an average speed of hundred kilometre प्रति घंटा, तीन मिनट के लिए रुक जाती है आफ्टर पचहत्तर किलोमीटर। तो ये बताओ भाई 600 किलोमीटर जाना है तो कितना टाइम लगाएगी? तो 600 किलोमीटर जाने के लिए देखो मैं इसने पचहत्तर किलोमीटर के बाद रुक जाती है, यानी पचहत्तर किलोमीटर में कितना समय लगाएगी, डिस्टेंस पचहत्तर है, स्पीड सौ है, यानी तीन बटा चार घंटे। घंटे का मतलब मिनटों में लेके चलता हूँ, यानी पैंतालीस मिनट का समय लगाती है पचहत्तर किलोमीटर जाने में, और फिर तीन मिनट रुक जाती है। इसका मतलब क्या हुआ, तीन मिनट वाला समय भी तो वेस्ट गया, यानी अड़तालीस मिनट का समय लिया पचहत्तर, यानी पहली पचहत्तर किलोमीटर के लिए अड़तालीस मिनट लगाई, ठीक है। अगली पचहत्तर के लिए फिर से अड़तालीस मिनट लगाई, अगली पचहत्तर के लिए फिर से अड़तालीस मिनट लगाई। ऐसे ही देखो 600 किलोमीटर जाना हमने, ये देखो ऐसे छह सौ किलोमीटर जाना है तो अड़तालीस मिनट लगी, इसमें अड़तालीस लगी, इसमें अड़तालीस, इसमें अड़तालीस, इसमें भी अड़तालीस लगी, लेकिन लास्ट वाली में है ना, लास्ट वाली में लगेगी आपको पैंतालीस मिनट, क्योंकि उसके बाद तो रुकना ही नहीं आपको, आपकी डिस्टेंस कंप्लीट हो गई यहाँ पे, तो आपको रुकना नहीं था। तो देखो कितना हुआ ये, यहाँ पे देखो आगे भी आएगा, क्योंकि ये तो सिर्फ 600 किलोमीटर जाना हमने, डेढ़ सौ किलोमीटर, तीन सौ किलोमीटर और तीन सौ, छह सौ, तो ऐसे देखो ये लास्ट वाली बस पैंतालीस मिनट लगेगी।
जो लास्ट में लगनी थी ना वो पैंतालीस मिनट लगेगी। तो यहाँ पे पाँच नहीं, सात बार अड़तालीस लगेगी और लास्ट में पैंतालीस लगेगी, ठीक है। सत्तो अट्ठी छप्पन, पाँच तैतीस, तीन सौ छत्तीस और पैंतालीस, ग्यारह एक आठ तीन, तीन सौ इक्यासी, तीन सौ इक्यासी प्लस पैंतालीस करो, छः से छत्तीस यानी तीन सौ छः घंटे इक्कीस मिनट। छः घंटे इक्कीस मिनट के लिए देखो ऑप्शन डी, ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। छः घंटे इक्कीस मिनट लगेगी इसमें, ठीक है। बस आपको ध्यान क्या रखना, जो लास्ट की पचहत्तर किलोमीटर है ना उसके बाद आपको रुकना नहीं है, तो उसमें आपको सिर्फ पैंतालीस मिनट लगेगी, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा ये क्वेश्चन, ठीक है। तो देखो ये क्वेश्चन मैं आपको पहले करवा चुका हूँ, सिंपल कंसेप्ट पे बेस है। जिस रेशो में आप इन्वेस्टमेंट करेंगे उसी रेशो में आपको प्रॉफिट मिलेगा। ये आपको करके कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है, ठीक है। तो देखो भाई ये क्वेश्चन है, स्केयर वाला दस तक स्केयर है, तीन सौ पचासी दे रखा है, दो का स्केयर प्लस चार का स्केयर प्लस छह का स्केयर, बीस तक बताना आपको किसके इक्वल आएगा। तो देखो सिंपली क्या करना है आपको, दो का स्केयर है यानी ये चार है, चार का स्केयर यानी सोलह है, छह का स्केयर यानी ये छत्तीस है। तो इस प्रकार से बीस तक जोड़ना है। अगर ये लगातार होते एक से लेके एक का स्केयर दो का स्केयर, तो आपको सिंपली फार्मूला पता है कैसे करना है, इस फार्मूला का पता आपको सिंपली। लेकिन आपको इसमें क्या है, दो का स्केयर है, दो का स्केयर के साथ एक का स्केयर भी है, चार का स्केयर के साथ दो का स्केयर, यानी इसमें चार कॉमन आ, आ जाएगा। तो ये इसका फोर टाइम है, फोर टाइम इंटू तीन सौ पिचासी, ये आंसर आएगा हमारा। तो देखो ये तीन लगभग पंद्रह सौ चालीस के करीब आएगा, हाँ ठीक है। तो सिंपली कुछ नहीं करना है, इसमें कॉमन ले लो आप, चार कॉमन आएगा, ये ऊपर वाला बन जाएगा आपके पास, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। देखो भाई ये क्वेश्चन दो तीन चार पाँच छः सात, इसका एलसीएम रट लो, बार बार आपको एग्जाम में मिलेगा, चार सौ बीस होता है, दो तीन चार पाँच छः एंड सात, ठीक है। एलसीएम चार सौ बीस होता है। तो ये बताओ कि कौन से नंबर वो है, तो आप वैसे भी देख सकते हो भाई कौन सा नंबर भाग होता है, लेकिन चार सौ बीस है ना, दस हजार से भाग करके देखो, जो एलसीएम बचेगा, सॉरी रिमाइंडर बचेगा, उसको दस हजार में से माइनस कर देना।
वही हमारा पहला नंबर होगा, ठीक है। यानी दस हजार को चार सौ बीस से भाग कर देना, जो भी रिमाइंडर बचेगा उसको इसमें से माइनस कर देना, वो कंप्लीटली कंप्लीटली भाग हो जाएगा फिर, ठीक है। देखो भाई ये तो काफ़ी काफ़ी आसान क्वेश्चन था। बीस हजार रुपये बाईस हजार दो सौ साठ पॉइंट पाँच बन जाते दो साल में, तो रेट बताना था, तो ब्याज कितना लगा दो हजार दो सौ साठ पॉइंट पाँच, कितने साल में, दो साल में, यानी ये आया, सॉरी ये बाईस बीस हजार रुपये लगा है, तो कितना आया ये ग्यारह तीस पॉइंट टू फाइव, यानी ये ग्यारह पॉइंट तीस परसेंट की आपकी इफेक्टिव रेट आ गई। तो इफेक्टिव रेट के लिए देखो ये छः तो हो नहीं सकता, छः और पाँच तो नहीं हो सकते, साढ़े पाँच और साढ़े पाँच ग्यारह और पच्चीस, तो ये देखो ये आपका आंसर होगा, ठीक है। तो इसका इफेक्टिव रेट कैसे निकालते हैं, पाँच पॉइंट पाँच प्लस पाँच पॉइंट पाँच प्लस पाँच पॉइंट पाँच गुणा में पाँच पॉइंट पाँच डिवाइड में सौ, तो ये चीज़ थी देखो, ठीक है। देखो भाई ये एक पार्ट को बेचता आठ परसेंट प्रॉफिट पे, शुगर है, एक को बेचता अठारह परसेंट प्रॉफिट पे, ओवरऑल चौदह परसेंट का प्रॉफिट होता है। तो देखो रेशो कैसे निकालते हैं, ये आ गया छः, ये माइनस किया, ये आ गया चार, यानी two ratio three, two ratio three में उसने मिक्स किया है। तो इसने ये बताओ कि भाई आठ परसेंट पे किस कितना बेचा, आठ परसेंट वाला दो रेशो है, यानी दो डिवाइड में फाइव, ओवरऑल क्वांटिटी पाँच सौ के जी थी, यानी यहाँ से दो सौ के जी आया हमारा आंसर, यानी जो आठ परसेंट पे बेचा है वो दो सौ के जी थी, दो सौ के जी, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल सही था। उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हुआ होगा। तो ये लाइक मिक्सर वाले में ये कंसेप्ट लगता है कि भाई आठ परसेंट पे ये बेचा, अठारह पे ये बेचा, ओवरऑल चौदह परसेंट आया, ठीक है। तो देखो इस वीडियो में इतने ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क छोड़ रहा हूँ। तीन क्यूब है, जब उनको ऐसे मिला दिया जाता है तो ये क्यूबॉइड बन जाता है। हिंट दे देता हूँ आपको, ये देखो ए साइड, ये ए साइड, जो क्यूब का सरफेस एरिया होता है वो सिक्स ए स्क्वायर होता है। तीन क्यूब है तो तीन से मल्टीप्लाई करो, तो ये तो आ गया क्यूब का सरफेस एरिया टोटल। जो क्यूबॉइड बना उसमें जो लेंथ है ना, लेंथ तो हो जाती है थ्री ए, ब्रेड्थ और हाइट ए रहेगी। ये आ गई हमारे पास क्यूबॉइड के डायमेंशन। तो क्यूबॉइड का फार्मूला क्या होता है? L into B, B into H plus H into L, इसको दो से मल्टीप्लाई करो, ये होता है total surface area of cuboid. देखो ये मैंने क्यूब का निकाल दिया, डायमेंशन आपको बता दिए, ये फार्मूला में पुट करना है और उसके बाद रेशो निकालना है। तो ये क्वेश्चन थे जो एचएसएससी ने प्रीवियस ईयर में पूछे थे, इससे आपको एग्जाम का लेवल पैटर्न पता चल गया होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.